अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से, जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज हम आपके लिए momos ki chatni लेके आए हैं। स्ट्रीट स्टाइल आज हम बनाना सिखाएंगे आपको, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा। तो आपने वीडियो को ध्यान से देखना है, स्टेप बाय स्टेप सभी कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए हमने सुर्ख मिर्च लिया हुआ है। यहाँ पे हमने देगी सुर्ख मिर्च और तीखा वाला सुर्ख मिर्च दोनों का इस्तेमाल किया है। बहुत ज़्यादा तीखा खाना आप पसंद करते हो तो आप सिर्फ तीखी वाली मिर्च को ले सकते हैं, इससे कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से हाफ हाफ टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद हमने इनको गर्म पानी में भिगो के रखना है कम से कम 30 मिनट तक। तो यहाँ पे हमने गर्म पानी लिया हुआ और इसमें हम इनको भिगा के रख देंगे। मिर्च को हमने पहले अच्छे से पानी से धुल के साफ़ भी कर लिया है। दोनों मिर्च मिला के क्वांटिटी लगभग 20 से 25 मिर्च हमने यहाँ पे ली हुई है और इतनी मिर्च के लिए हम 500 ग्राम टमाटर का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए 500 ग्राम टमाटर हमने लिया हुआ है और हमने इसको अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया है। और फिर इसके बाद हम इसको कट लगाएंगे इस तरीके से, इनकी सिरों को काट लेंगे और फिर हम इस तरीके से कट लगा लेंगे। सभी टमाटरों को हम इसी तरीके से कट करके तैयार करके रख लेंगे और फिर इसके बाद हमने इसको उबालना है। तो देखिए यहाँ पे हमने सभी टमाटर तैयार करके रख लिया है। टमाटरों को हम देखिए एक कढ़ाई में शिफ्ट कर रहे हैं और उसी के साथ ही हमने इसमें अपने भीगे हुए मिर्च को भी शामिल कर देना है, जिनको भीगे हुए तकरीबन आधा घंटा हो गया है। और बहुत ही अच्छे से देखिए मिर्चें हमारी सॉफ्ट हो चुकी हैं और जब हम इन्हें उबालेंगे तो और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। अब हमने इनको ढक्कन लगा के तकरीबन मीडियम आंच पे 12 से 15 मिनट तक पका लेना है कि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए और उसके ऊपर का छिलका भी आसानी से निकल जाए। इतनी देर तक देखिए हमने पका लिया है। तो आइए अब हम छिलके को निकाल लेते हैं। अभी काफ़ी गर्म है, थोड़ा सा हम आपको चेक करके दिखाते हैं। देखिए कितनी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं मिर्चें और टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो जैसे ही थोड़ा सा ठंडा होता है तो आपने इसके छिलकों को निकाल लेना है और बहुत ही अच्छे से जब ठंडा हो जाएगा तभी उसके बाद पीसना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से हमने इसमें से सभी कुछ निकाल लेना है। पानी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, लेकिन बीजों का इस्तेमाल हम करेंगे। पानी छान के हमने बीजों को इसमें इस्तेमाल कर लेना है और बहुत ही अच्छे से हमने इसको पीस लेना है। देखिए कुछ इस तरीके का हमने पीसा है, बहुत ज़्यादा बारीक भी हमने नहीं पीसा और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं पीसा, हल्का दरदरा सा हमने पीस लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे एक कढ़ाई हमने रख दी हुई है और इसमें हमने सरसों का तेल थोड़ा सा डाल दिया है, 2 टेबल स्पून के करीब। और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे बहुत ही बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन 1 चम्मच भर के। यहाँ पे देखिए चापर में हमने कटा हुआ बारीक सा काट के शामिल किया है। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, आप चाहे तो चाकू की मदद से बहुत ही बारीक बारीक सा कट भी कर सकते हैं। इस तरीके से बारीक सा कट किया हुआ हमने इसमें शामिल किया और हल्का सा हम इसको भूनेंगे, बहुत ज़्यादा कलर नहीं देंगे। अच्छी सी खुशबू आने लगी है, लाइट पिंक सा हुआ है। तो यहाँ पे हमने अपनी चटनी को इसमें शामिल कर दिया है। चटनी को शामिल करके हम इसमें चलाएंगे अच्छे से।
देखिए कुछ इस तरीके की चटनी रहेगी, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रहेगी। पानी डाल के हम पीसते तो पतली हो जाती और पकाना बहुत ज़्यादा पड़ता। तो देखिए इस तरीके से टमाटर का अपना पानी होता है। दो छोटे चम्मच से हम यहाँ पे सिरका शामिल कर रहे हैं और इसी के साथ ही हम एक छोटा चम्मच सोया सॉस का शामिल करेंगे। टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम एक छोटे चम्मच शक्कर शामिल करेंगे और उसके बाद हम टेस्ट के हिसाब से नमक शामिल करेंगे। बाज़ार वाले तो अजीनोमोटो भी मिलाते हैं, हम अजीनोमोटो का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप शामिल कर सकते हैं बिल्कुल बाज़ार वाला टेस्ट लाने के लिए। आप लोग जो बाज़ार में जाके खाते हैं वो ज़रूर उसमें शामिल होता है, लेकिन घर पे बना रहे हैं तो शामिल करना इतना ज़रूरी भी नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए हमने सभी चीज़ों को मिला के अच्छे से चला देना है। नमक एक बार ज़रूर चेक कर लें और तीखा अगर आपको कम लगे तो फिर तीखी वाली लाल मिर्च का इस्तेमाल यहाँ पे आप कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे कुछ देगी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है और टमाटर भी हमारे बहुत ही अच्छे से पके हुए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला कलर हमारा बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। तो हम यहाँ पे किसी भी फूड कलर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी चटनी तैयार होने वाली है। इसी के साथ ही अगर आपको momos की रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको कौन-कौन सी momos खाना पसंद है वो भी कमेंट करके लाजमी बताएं। तो यहाँ पे देखिए हम ढक्कन लगा देंगे दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट में इंशाअल्लाह ताला हमारी बहुत ही प्यारी, बहुत ही अच्छी सी चटनी तैयार हो जाएगी। आप हमारे चैनल का विज़िट करें। हमारे चैनल पे आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी और बहुत ही मज़े मज़े की रेसिपी मिल जाया करेंगी। नमक थोड़ा सा मुझे कम लगा था इसलिए मैंने नमक यहाँ पे शामिल कर दिया है थोड़ा सा। थोड़ा चटपटी, थोड़ा तीखी ही वाली चटनी अच्छी लगती है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुकी है, बस इतनी ही थिकनेस चाहिए। तो हम यहाँ पे अब आँच को बंद कर देंगे और यहाँ पे हमारी चटनी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आप लोगों को जो भी रेसिपी देखनी हो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करें, ईद उल अज़हा के हवाले से या जो भी रेसिपी आपको पसंद हो आप कमेंट करें। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ रेसिपी बहुत ही जल्द शेयर की जाएगी। तो कहिए आज की शेयरिंग कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरे दिल से दरख्वास्त है कि आपके अपने इस channel easy recipe by Shabina को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में, उम्र में, घरों में, ज़िंदगियों में बरकत अता फ़रमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह किसी टेस्टी, किसी मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।